नमस्कार दोस्तों, मैं दिलीप कुमार। दोस्तों, BSSC प्रथम इंटर स्तरीय बहाली में 1778 अभ्यर्थियों के साथ न्याय करने, इनमें से जिनको फिजिकल का मौका नहीं दिया गया है उनको फिजिकल का मौका दिए जाने, वेटिंग लिस्ट जारी करने, यानी कि सभी सीटों पे बहाली पूरी करने की मांग को लेकर 27 जुलाई को एक बार फिर से BSSC ऑफिस में आंदोलन होने जा रहा है। और आप तमाम BSSC अभ्यर्थियों से अपील है कि आप सभी 27 जुलाई को सुबह 11 बजे BSSC ऑफिस पहुंचिए और अपने हक और अधिकार के लिए आवाज बुलंद कीजिए। BSSC में 13,120 पदों पर बहाली प्रथम इंटर स्तरीय बहाली के अंतर्गत आई थी, लेकिन 11,329 पदों पे ही मेरिट लिस्ट जारी किया गया। लगभग 200 सीट अभी ही खाली है और जब बहुत सारे लोग अभी भी ज्वाइन नहीं कर रहे हैं, क्योंकि इन 8 सालों में बीपीएससी की वैकेंसी आई, दरोगा की 3 वैकेंसी आई, सेंट्रल सरकार की वैकेंसीज आई, अन्य राज्यों में वैकेंसीज आई, तो बहुत सारे लोग वहां ज्वाइन कर लिए, तो यहाँ ज्वाइन नहीं करने जा रहे। तो ऐसी परिस्थिति में 2000 के लगभग और सीट खाली रह जाएगा, तो कुल मिलाकर 4000 के लगभग इस बहाली में सीटें खाली रह जाएगी। इसलिए वेटिंग लिस्ट भी जारी होना चाहिए, ताकि जो 8 साल पहले की ये बहाली है और 8 साल से हजारों अभ्यर्थी इसमें लगे हैं उनको नौकरी मिले, क्योंकि इन 8 सालों के दरमियान हजारों ऐसे अभ्यर्थी हैं जिनकी उम्र समाप्त हो गई, कहीं भी वो सरकारी नौकरी के लिए अब फॉर्म भी नहीं भर सकते। और दूसरी तरफ इस बहाली में सीटें खाली रह जाए तो ये बहुत बड़ा अनर्थ होगा, अत्याचार होगा और इन लोगों के साथ अन्याय होगा। इसलिए BSSC को चाहिए कि मानवता दिखाते हुए 13,120 पदों पे बहाली पूरी करे। जब दरोगा सिपाही बहाली की वैकेंसी आती है या बीपीएससी की वैकेंसी आती है, तो जितने पदों पे वैकेंसी आती है उतनों, उतने पदों के लिए मेरिट लिस्ट जारी किया जाता है। लेकिन BSSC ने 2000 कम पदों पे मेरिट लिस्ट जारी किया है। तो सबसे पहले तो BSSC जितना सीटों पे वैकेंसी आई थी उतने सीटों पे मेरिट लिस्ट जारी करना चाहिए था। तो अभी जो 1778 अभ्यर्थियों को इनने बाहर कर दिया है, तो उनके साथ सबसे पहले न्याय करे और इनको मेरिट लिस्ट के अंदर करे और उसके बाद वेटिंग लिस्ट जारी करे और अगर जरूरत पड़ती है तो काउंसलिंग के लिए सेकेंड लिस्ट भी जारी करे, ताकि 13,120 पदों पे बहाली पूरी हो। क्योंकि जो 53,000 स्टूडेंट्स मेंस पास करके यहाँ तक पहुंचे थे, तो उन्हीं में से आपको 13,120 पदों पे बहाली पूरी करनी है। ऐसा नहीं है कि कहीं बाहर से लेके आना है। तो ये जो कहा जा रहा है कि योग्य अभ्यर्थी नहीं मिले, तो ये तर्क BSSC का गलत है, क्योंकि योग्य अभ्यर्थियों को मौका ही नहीं दिया गया। जिनको मौका मिला तो वो लोग 3-4 जगह क्वालिफाई कर गए, तो कहीं एक ही जगह वो एक ही जगह उनका कहीं किसी एक ही पद पे सिलेक्शन होगा। तो इस कारण सीटें खाली रह गई। जैसे फिजिकल के पोस्ट पे 40 सीटों पे बहाली हुई, साढ़े छह सौ के लगभग सीटें ही खाली रह गई, क्योंकि फिजिकल के लिए उन लोगों को मौका ही नहीं मिला जिनकी प्राथमिकता फिजिकल पद के लिए थी। तो इसलिए BSSC को अपने फैसले पर पुनर्विचार करना चाहिए और सत्रह सौ अठहत्तर अभ्यर्थियों के साथ न्याय करना चाहिए, इनको मेरिट लिस्ट के अंदर करना चाहिए और उसके बाद फिर वेटिंग लिस्ट भी जारी करे और जरूरत पड़े तो काउंसलिंग के लिए सेकेंड लिस्ट भी निकाले, ताकि इन अभ्यर्थियों के साथ जो आठ साल से इस बहाली में लगे हैं इनके साथ न्याय हो और तेरह हजार एक सौ बीस पदों पर यह बहाली पूरी हो। तो आप जितने भी BSSC अभ्यर्थी हैं, आप सबसे अपील कर रहे हैं कि आप लोग 27 जुलाई को सुबह 11 बजे BSSC ऑफिस पहुंचिए और बिल्कुल ही शांतिपूर्वक हम लोग को आंदोलन करना है, अपनी मांगों को रखना है। और आप लोग अपने स्तर से कोशिश कीजिएगा कि अपने साथ आप छाता लेके आइए, क्योंकि बरसात का समय है, और एक छोटा पॉलीथीन भी रख सकते हैं जिसमें आप मोबाइल को सुरक्षित रख सके। ऐसा पॉलीथीन जो बिहार सरकार के द्वारा प्रतिबंधित न हो वैसा पॉलीथीन आप रखिएगा ताकि मोबाइल आप सुरक्षित रख सकें। और BSSC के अध्यक्ष महोदय से भी हम अपील कर रहे हैं, उनसे विनती कर रहे हैं कि आप मानवता दिखाइए और मानवता दिखाते हुए सत्रह सौ अठहत्तर अभ्यर्थियों के साथ न्याय कीजिए और इनको मेरिट लिस्ट के अंदर कीजिए और सभी तेरह हजार एक सौ बीस पदों पर बहाली को पूरा कीजिए। धन्यवाद, जय हिंद।